या मारी मेन रिलिप वाल इसका नाम होता है दोस्तों एकदम इजी भाषा में सिंपल भाषा में यह दिया आपको समझाओं आपने कभी भी नल का पानी खेलाई होगा जैसे हम नल के मूँ को बन करने की कोशिश करते हैं मतलब वहाँ पे अंगूटे से जितना दबाते हैं उत जितना हम मूँ उसका ढखनी की कोशिश करते हैं उतना दूर प्रेशर जाता है पानी का और जितना खुला चोड़ते हैं उतना कम प्रेशर आता है पानी नजदिक गिरता है ज्यादा पानी गिरता है लेकिन नजदिक जब उसको उंगली डालते हैं अंदर तो प्रेशर कि आमारी वी सबसे पहले आपको खोल के चेक करना पड़ेगा उसके बाद आपको आगे का डिस्जिजन लेना पड़ेगा नई तो आपका यह अमारी वी जाम है उसमें कोई भी प्रब्लिम होगा और आप हड्रोलिक प्रम चेंज करोगे तो आपका प्रब्लिम स्वाल नहीं होने वाला इसके लिए आपके सामने यह हमने खोला है जैसी भी 3DX 2014-15 का मशीन है तो इसका सबसे पहले हमने यह हमारी खोला है आप इसको कैसे खोलते पूरा खोल के लगेगे इस तरह से दो टूल से आपको इस तरह से खोलना है यह देख सकते हैं यह दो बोल्ड को पहले 19 का बोल्ड खोला उसके बाद यह वाला उपर का बोल्ड खोलना है हमें 26 का इस तरह से यह हमारी भी दीकिए उसके अंदर यह देख सकते हैं दिखने में थूड़ी परिशानी होगी क्यूंकि मैं मशीन के नीचे बैटा हूं जुकके बैटा हूं थोड़ा सा यह देख सकते हैं इस तरह खोलने के बाद यह spring होगे रहा निकलता है उसमें तो आपको diesel में clean करना है उसको और बाद में बिटना है इसके अंदर यह वाले piston भी निकलेंगे इसमें जितने भी parts निकलेंगे spring यह मेरे हाथ में poppet है एक हाथ में plunger है यह plunger, poppet और piston है इसमें jam नहीं होना चाहिए आराम से एकदम आहिस्ता निकलना चाहिए यह दिया आप में jam होता है तो आप एकदम zero number के polish paper से उसे polish paper से आप उसको polish कर सकते है जादा नहीं करना है एकदम smooth यह मेरे वाला एकदम free है आप देख सकते हैं यह ऐसे करने पर हील रहा है एकदम free है यह तो मैंने आपको दिकाने के लिए खोला है स्रीप यह हमारी 2015 के जैसे भी 3DX model का है एको excellence का है यह पोपेट भी होता है यह लंबा वाला यह अंदर का जो plunger है यह पोपेट देख सकते हैं यह ओर रिंग को देखना है ओर रिंग कटी हुई है तब भी आपका pressure नहीं बड़ेगा यह से इंटर वाली जो ओर रिंग है वो भी आपकी आच्ची होनी चाहिए ओर रिंग कटती है तो सीधा ओर रिंग replace करके जैसे खोल दो हाँ यह यह हमारी वी की आप ऊपर की एलिंग के सेटिंग हिलाते हो और यह हमारी वी खोलते हो तो आपके पास hydraulic pressure भी होना जरूरी है क्योंकि उसके पाद आपके hydraulic pressure की सेटिंग हिल जाएगी तो आपको प्रेशर दूबवारा से सेट करने के लिए आपको आपके पास hydraulic pressure प्रेशर होना जरूरी है नहीं तो आप अमार्य खोलोगे क्लीन करोगे बेटा होगे सब कुछ ठीक से करोगे लेकिन आपके पास हाइड्रुलिक प्रेशर गेज नहीं है तो आपका काम आधोरा रहेगा आम का काम बिगड भी सकता है कम ज्यादा प्रेशर होगा तो कम होगा तो मशिन चलेगा नहीं ज्यादा होगा तो एक आदा होज पाइप तोड़ सकता है यह आपको ध्यान देना है यह देख सकते हैं मेरे एमर्व में जितने भी पोपेट से प्लंजर है पिष्टन है सभी के सभी एकदम फ्रीवेट है मतलब उसमें कोई जंग लगा नहीं है उसमें कुछ खचरा आठका नहीं है ना उसको कुछ मटेरियल आठका हुआ है लेकिन ज्यादा तर मामलों में क्या होता है कभी जाम हो जाता है कभी कोई खचरे का तुकड़ा उद्धर आठक जाता है ऐसा होने के बाद भी आपका हैड्रूलिक प्रेशर स्लो हो जाएगा या बढ़ भी सकते कभी कभी यह हमारी में यह देख स फिर hydraulic pressure की जरुरत नहीं है लेकिन इसको खोलते हो तो आपको hydraulic pressure gauge लेगे एह LAनख की देख सकते हैं चार नंबर के लेंग के आएगा उसको चार नंबर के से खोलेंगे अब हम इसको एक बार link की धून लेता हुए मैं मुझा लिंक्या प्टेंग इसको खोलने के लिए जैसी भी 3DX से जुड़ी हर जानकारी के लिए जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो आप देख सके आपका नॉलेजी इंप्रो कर सके यह जो पीछे की एलिंक की मैंने आपको बोली थी उ खोड़ा सा आपको वीडियो में दिखने में परिशानी हो रही है मुझे भी पता है यह देख सकते आप यह एलिंग की मैंने एलिंग की स्कुरू से खोला है यह अंदर पोपेट और स्प्रिंग निकली है लेकिन यह जाम नहीं है यह इसकी कंडिशन बिल्कुल नए यह मार आप दोस्तों जैसे मैंने खोला था वह इसे उसको बिटाने के लिए स्टार्ट किया है जिस तरह से मैंने सब कुछ खोला है आपको भी आपका भी भी निव है इसमें तो वीडियो बना के रखिए ताकि आपको बात में दिक्कत ना हो या फोटो भी खीच के रख सकते हैं जैसे जैसे स्टेप बाई स्टेप खोलेंगे देख सकते हैं मैंने जब पहले नट निकाला था एलेंग की निकाली थी तो इसको मैंने एसेंबल किया है अब इसके नीचे ये में स्पूल को दबाके चेक कर रहा हूं स्प्रिंग हो गेरा सब कुछ आच्छा है कहीं पे भी अधर के प्रिंचर सब कुछ जैसे बिटायाता वह इसे आपको जैसे निकालाता वह इसा आपको बिटाना है यह बात को द्यान में रखिए यह इस तरह से पिष्टन को पहले पोचना है डेस्ट नहीं लगनी चाहिए अंदर पिष्टन को अच्छी तरह से पोच के लेंगे और फिर इस पिष्टन में आपको यह नीचे वाला हाउजिंग लगाना है बस अपना काम खदम जिस तरह से खोलाता उसी तरह से टाइट करना है आपको इसको अच्छा का सटाइट करना है 26 का टूल्स लगेगा आपका 2016-17-18 का मशिन होगा तो आपको 26 के दो टूल्स लगेगे आपके पास टूल्स नहीं है तो आप कुसी खोलिए भी मत टूल होने बहुत जरूर है उसके बाद जैसे हमने MRV खोल रहता वैसे ही उसको इस वाल ब्लोक को बिटाएंगे और एक बार प्रेशर सेट करेंगे तो आपने MRV की पूरी इंफ्रमेशन देखी है वीडियो आच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलिएगा ताकि आने वाले सारी की सारी वीडियो आपको देखेंगे